जहां मस्जिद कमिटी द्वारा व्यापक व्यवस्थाएं की गई हैं। मौसम में बदलाव का असर तापमान में भी देखने को मिल रहा है, जिससे गर्मी का अहसास होने लगा है। जिससे प्रदेश में लू की स्थिती बनी हुई है। धूप से बचने के लिए रहागीरों को गमचे या सकार्फ का सहरा लेना पड़ रहा है। बढ़ती हुई धूप से डिहाइडरेशन का भी खत्रा बना हुआ है। तेज धूप से शरीर में पानी की कमी हो जाती है, जिससे बचना जरूरी है। आईए देखते हैं इससे बचने के उपाए पर एक खास रिपोर्ट। बढ़ा हुआ तापमान और तेज गर्मी ऐसे में कई स्वास्त समस्याओं का खत्रा बढ़ जाता है। गर्मी के मौसम में डिहाइडरेशन यानि निर्जली करन एक आम समस्या है। यदि इस पर ध्यान न दिया जाए या कारगर उपचार न हो पाए तो ये जीवन के लिए खत्रा साबित हो सकती है। डिहाइडरेशन के लख्शन होते हैं, कमजोरी नहीं हैसूस होना, भोट सूखना, मुझ सूखना, चक्कर आना, हल्का हल्का सद्गर धूना। शरीर के तापमान को समाने रखने के लिए शरीर में पानी की अवशक्ता होती है पानी पसीने के रूप में मोत्र और मल के जरिये शरीर से निकलता है पानी और तरल पीने से इसकी भरपाई साथ साथ होती रहनी चाहिए समय पर इसकी पूर्ती न हो पाए तो डिहाइड्रेशन का खत्रा बर जाता है डिहाइड्रेशन को उसे बचने निर्जगी करन से बचने के यह कारण होते हैं कि घर में जो भी पानी है उसे साफ करके पीते रहें चाच या लस्की पीए नादेल का पानी पीए नमक चीनी का गोल जो सरदार ने ORS का सरूशन बनाया है उसको पीए और साफ सताई का ध्यान रखें और अपनी पानी पीते रहें जिससे आपको डिहाइड्रेशन या निर्जगी करन के लक्षक ना हो शरीर में पानी एक बेहद अवश्यक तत्व है यदि आप कम पानी पीते हैं तो आपको निर्जगी करन का खत्रा हो सकता है निर्जगी करन को नजरंदाज ना करें गर्मियों में निर्जगी करन से बचाव के लिए परियाप तो मात्रा में पानी पीते रहें यदि निर्जगी करन की समस्या लग रही हो तो नमक चीनी का घोल या फिर ORS का घोल अवश्य पिये